नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, एक बार फिर से वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। रिक्रूटमेंट ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका है। अलग अलग पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की गई। इसमें दोस्तों ए एन एम्स के लिए वैकेंसी यहाँ पे रहेंगी, साथ ही साथ इसके स्टाफ नर्सेस के लिए अलग से पोस्ट इसमें यहाँ पे रहने वाली हैं। इसके अतिरिक्त लैब टेक्नीशियंस, PHARMACIST और भी अन्य पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो बताना चाहता हूँ 180 से भी ज़्यादा पदों को इसमें यहाँ पे शामिल किया जा रहा। दोस्तों जितनी भी पोस्ट है परमानेंट ये बेसिस पे रहने वाले, परमानेंट ये भर्ती है। इसमें मेल कैंडिडेट भी अप्लाई करें, फीमेल कैंडिडेट भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसी यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, बिल्कुल हेडिंग पढ़ लें, लिखा है उड़ीसा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। तो दोस्तों ओ डबल एस सी द्वारा ये जो इन्फॉर्मेशन है 31 दिसंबर 2022 को ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे प्रोवाइड कराई जा रही। तो चलिए दोस्तों बिल्कुल भी हम लोग यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। सबसे पहले जो जानकारी आपको वैकेंसी टेबल में दी जा रही, इसको यहाँ पे हम लोग यहाँ पे रीड कर लेते हैं। तो सबसे पहली जो पोस्ट है देख सकते हैं STAFF NURSE के लिए, और लिखा है फॉर फीमेल ओनली। तो फीमेल STAFF NURSE की पोस्ट है, इसमें 80 पद इसमें शामिल कर लिए गए। ट्वेल्थ क्लास आप लोग पास हो, साइंस सब्जेक्ट में Gnm और Bsc Nursing कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और आपको उड़ीसा राज्य का Nursing बोर्ड में आपको रजिस्ट्रेशन भी चाहिए। लेवल 8 आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद सेकंड नंबर पे PHARMACIST की पोस्ट है, इसमें 40 पद है। ट्वेल्थ क्लास पास हो, साइंस सब्जेक्ट में डिप्लोमा अगर आपके पास है और बैचलर डिग्री है फार्मेसी में, बिल्कुल अप्लाई करें। और उड़ीसा राज्य का फार्मेसी काउंसिल में आपको रजिस्ट्रेशन भी चाहिए। लेवल 7 आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद देखिए थर्ड नंबर पे जूनियर लैब लेबोरेटरी टेक्नीशियन, तो LAB TECHNICIAN की पोस्ट है, 40 पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। ट्वेल्थ क्लास आप लोग पास हो और डिप्लोमा जिन कैंडिडेट्स के पास है एमएलटी में, बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और उड़ीसा राज्य का एमएलटी का आपको जो है रजिस्ट्रेशन भी आपको स्टेट बोर्ड के तहत आपको चाहिए पड़ेगा। इसमें लेवल 7 आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद दोस्तों एक्सरे टेक्नीशियन की पोस्ट है, इसमें 9 पद है। ट्वेल्थ क्लास पास हो, डिप्लोमा अगर आपके पास है मेडिकल रेडिएशन टेक्नोलॉजी में, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। और एमएलटी का या फिर देखिए मेडिकल रेडिएशन टेक्नोलॉजी का स्टेट बोर्ड का आपको रजिस्ट्रेशन भी आपको चाहिए। लेवल 7 आप लोगों को सैलरी मिलेगी। इसके बाद पाँचवें नंबर पे ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट, तो ओटी असिस्टेंट की पोस्ट है, इसमें 8 पद है। ट्वेल्थ क्लास पास हो, साइंस सब्जेक्ट में डिप्लोमा फार्मेसी में आप लोगों से मांगा जा रहा है, या फिर आपके पास दोस्तों बैचलर डिग्री भी है फार्मेसी में तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। Pharmacy council of India, pharmacy council of Odisha में आपको रजिस्ट्रेशन भी आपको चाहिए। इसमें आपको लेवल 4 सैलरी आपको दे दी जाएगी। इसके बाद दोस्तों अगले नंबर पे जो पोस्ट है वो रहेगी हमारी ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन। तो ओटी टेक्नीशियन के यहाँ पे चार पद हैं, ट्वेल्थ क्लास पास हो, डिप्लोमा मांगा जा रहा फार्मेसी में और बैचलर डिग्री है, तो बी फार्मा, डी फार्मा ये सभी कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और उड़ीसा फार्मेसी काउंसिल में आपको रजिस्ट्रेशन चाहिए, लेवल सेवन आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद देख सकते हैं ए एन एम्स के लिए भी वैकेंसी है फॉर फीमेल ओनली। तो फीमेल ANM की पोस्ट है, इसमें आठ पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। ट्वेल्थ क्लास पास हो, ANM आपके पास यहाँ पे कोर्स भी होना चाहिए। उड़ीसा राज्य का Nursing मोड में आपको रजिस्ट्रेशन चाहिए, लेवल पाँच आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद ईसीजी टेक्नीशियन के इसमें चार पद हैं, ट्वेल्थ क्लास पास हो, डिप्लोमा ईसीजी टेक्नीशियन का मांगा जा रहा और दो साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस इसी फील्ड में आपके पास यहाँ पे होना चाहिए, किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल का या फिर गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड हॉस्पिटल का या फिर जो है अप्रूव्ड मेडिकल कॉलेज का। लेवल सेवन आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद डेंटल टेक्नीशियन के इसमें दो पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए, ट्वेल्थ क्लास पास हो, डिप्लोमा डेंटल टेक्नोलॉजी का आप लोगों से मांगा जा रहा और आपको अप्रूव्ड प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का या फिर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का जो है आपका ये कोर्स आपका ये रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए। लेवल सेवन आपको यहाँ पे सैलरी तय कर ली गई। इसके बाद देखिए C S S T technician और असिस्टेंट, तो इसमें एक एक पद इसमें शामिल कर लिए गए। दोनों में क्वालिफिकेशन बिल्कुल यहाँ पे सेम रखी गई। ट्वेल्थ क्लास आप लोग यहाँ पे पास हो, सी एस एस टी का आपको जो है डिप्लोमा आप लोगों से यहाँ पे मांगा जा रहा और आपका जो कोर्स है अप्रूव्ड होना चाहिए गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट जो भी मेडिकल कॉलेज है, तो ये आपका अप्रूव्ड यहाँ पे रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए। लेवल पाँच आपको इसमें आपको लेवल फोर सैलरी मिलेगी। इसके लिए एज लिमिट आपको तय कर दी गई है, इक्कीस साल कम से कम आपकी उम्र हो और अड़तीस साल तक के सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। एज में रिलैक्सेशन मिलेगा जो कि उड़ीसा राज्य के उड़ीसा राज्य के S C S Ts, S C B Cs, womens, P W Ds और एक्स सर्विसमैन, तो आपको यहाँ पे आयु में छूट आपको यहाँ पे दे दी जाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं अप्लाई करने के लिए क्या निर्देश आपको इसमें दिए जा रहे हैं। तो देखिए अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन ये अभी जारी हुआ है, अभी आपको सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल नोटिफिकेशन में प्रोवाइड कराई जाएगी कि एग्ज़ाम का सिलेबस, एग्ज़ाम का प्लान, पैटर्न, एग्जामिनेशन की सारी जानकारी आपको मिलेगी। कब से कब आपको अप्लाई करना है ये जानकारी भी आपको उसमें मिलेगी। तो डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट पब्लिश होगा वेबसाइट पे और ऐसा मेरा पे मानना है कि करीब करीब विद इन फिफ्टीन डेज जो है मिड ऑफ जनवरी में तक आप लोगों को जो है नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पे डिटेल नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको जानकारी जरूर आपको प्रोवाइड कराऊंगा। अभी जो है आपको वैकेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन बता दिया गया, तो आप सभी लोग जो है इन वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। ये अपडेट कैसा लगा चाहे तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे जाएं सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें, आगे की वैकेंसीज के अपडेट भी आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.